असलम लेकुम प्यारी बच्चों तो हम पढ़ रहे थे प्रिकाशन्स टू बी टेकन वायल हैंड लिंग केश हमें कौन-कौन से एहतियार बरत नहीं जब हम कैश हंडल करते हैं जब हम कैश ट्रांजिक्शन वगेरा करते हैं तो हमें कौन-कौन से एहतियार जो हैं वहां पर बरत ने हैं तो इसमें हमने पहला पढ़ा था वो था हमारा रिटन प्रोसीजर्स रिटन प्रोसीजर्स रिटन प्रोसीजर्स में हमें पहला था हमारा रिटन प्रोसीजर्स रिटन प्रोसीजर्स में हमने देखा था कि हमें जो है रिटन मिंटेन करना है कि कस्टमर ने जो ह फिरह के साथ रेवरेड पालसी थी हमारी वसके साथ में डिसक्छाह見 ती वह मैं और राय सता ही, इस साधर हमें अजना चाल कीया था हमें डिखना था 처음 को राय सब्सक्राइब एक अदेखने हुए में प्रिचाहिज आपे एक्स्वाडिय कर सकते हैं हम choose करते हैं जिनको हम यह जिम्मेदारी दे दींगे कि आप जो हैं cash का काम संभालेंगे तो हर किसी बंदे को जो हैं इसमें हम अगर से हमारे पास organization में 10 employees हैं तो 10 के 10 जो हैं वो नहीं करेंगे इसके साथ deal बलकि 2 या 3 को जो हम assign करेंगे यह duty cash की तो इससे जो है हमारा risk factor कम हो जाए तो आज हम इसमें तीसरा पढ़ेंगे तीसरा इसमें जो है वो है employee background checks employee background checks employee background checks employee background checks जो हम employees जो है इसके लिए जो हम assign जिनको यह duty हम allocate करते हैं हम यह duty assign करते हैं cash की cash handling की duty हम जिन employees को देते हैं हम को क्या करना है उन employees का while selecting the employees for handling cash receipts as part of their duties the references should always be considered and checked properly हमें जो है उन employees का background check करना है उनका past record जो है हमें चाक करना चाहिए अगर से कि हमारी organization में कोई employee आया है उसका record पुराना record जो है वो background जो है उसका ठीक नहीं है उसने कहीं पर जो है कोई ऐसा मसला किया कोई ऐसा issue बनाया है जहां पर problem हुई हो तो हमें यह बनता है फिर कि यह हमारी फिर duty होती है कि हम जहां उस बन्दे को cash की duty उस पर assign ना करें उस पर वो duty हम ना दे उस बन्दे को इन चीजों से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए हमें employee का background चेक करना होगा इसे जो हमारी risk factors come हो जाएंगे जब हम proper एक चेक अप करेंगे रेपरेंसे चेक करेंगे कि यह बन्दा किस के through आया है कैसे आया है इसका family background क्या है इसका जो यहां पे इसने पहले जो काम किया है वहां पे इसका record कैसा था यह सब हमें क्या करना है यह सब हमें चेक करना है जब हम यह सब चेक करेंगे उसे क्या होगा वो हमारी अपनी safety के लिए हमारी organization के smooth run के लिए जो है वो जुरूरी है तो employee background के बाद आता है चोथा इसमें employee training क्या आता है employee training employee training जो हमारे employee है employee training employee training में आता है कि जिन employee को हम जो है अब select करते हैं किस के लिए जिन employee को हम select करते हैं case transactions के लिए case handling के लिए it is responsibility of the organization एक organization की उस retailer जो है वहां पे outlet जो उसका owner है उसकी जो है उसकी responsibility है वो क्या करें यह जो है employees इनको training दे जिनका भी cash के साथ cash transactions के साथ recepts वगेरा के साथ इसके साथ जिनका भी काम है जिनको भी इसके साथ deal करना है उसको चाहिए कि इन सबको proper training दे proper training के बाद जो है वो अपनी duty जो है अच्छे से जो है पर फार्म कर सकते हैं वहां पे उनको बताया जाएगा सिखाया जाएगा कि आपका जो है cash आप कैसे handle करेंगे आप cash transactions कैसे करेंगे customer को अगर मतलब उसको बताना है कुछ इसका refunds वगेरा का exchange policy का वो आप कैसे बताएगे तो इसमें जो है यह employee की training जुरूरी है train and employee जो होगा वो अच्छे से जो है customer को handle कर सकता है उससे भी जो हमारी organization को outlet को फाइदा हो जाएगा उसके बाद आता है हमारा इसमें physical security physical security means measures promoted a safe working means promote a safe working environment and ensure security cash receptor handling इसमें क्या आता है physical security में restricted cash access to few people यह जो है cash का जो काम है यह हम क्या करेंगे few people चंद people लोग जो है उनके साथ जो है हम यह deal करीं कि cash drawers should be closed when not in use and lock it when not doing transaction कहते हैं कि जिन drawers में जिन में हम cash रखते हैं जो हमारे दुकान में outlet में organization में होते हैं जो जगा जहां पे हम जिसको हम गला भी कहते हैं जहां पैसा रखते हैं उसको क्या करेंगे should be closed when not in use जब हम cash का काम नहीं करते हैं तो हमें क्या चाहिए हमें वो drawer close करना चाहिए चाहिए और उसको क्या करना चाहिए लॉक करना चाहिए जब ट्रांजिक्शन ना होती वो store cash in a lock and non portable cabinet हमें जो है एक lock जो है device होगी हमारे पास जो होगा वहां पे यह tool होगा हमारे पास say trunk होगा locker होगा आज कल और भी आते हैं नहीं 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 तो उनमें हम जो है और उसका जो हम यह जो है password वो हम सिर्फ क्या है authorizer people को क्या करेंगे उनके साथ share करेंगे उसे क्या होगा जब हम authorizer people के साथ वो share करेंगे तो वहां पे जो हमारे risks है वो minimize हो जाएं तो आज इतना ही है इन्शालला कल आगे इस topic को continue करते हैं अल्लाह आपस